हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका मेरे YouTube channel Vikas31tech में। तो फ्रेंड्स, अगर आपका aadhar card 10 साल पुराना हो गया है, आपके aadhar card को बने हुए 10 साल हो गए हैं, तो आपको ये पता ही होगा कि कुछ टाइम पहले गवर्नमेंट की तरफ से एक अपडेट आया था aadhar card को लेके कि अगर आपका आधार 10 साल पुराना हो गया है तो आपको अपने aadhar card को अपडेट कराना होगा, उसके डॉक्यूमेंट्स को अपडेट कराना होगा, जिसके लिए आप अगर आधार सेंटर से कराते थे तो वहाँ पर आपको पचास रुपये फ़ीस देनी पड़ती थी और अगर आप ऑनलाइन करते थे तो आपको वहाँ पर पच्चीस रुपये फ़ीस देनी पड़ती थी। लेकिन अब गवर्नमेंट की तरफ से एक और बहुत ही बड़ा अपडेट आया है और बहुत ही अच्छा अपडेट आधार को लेके आया है, जिसमें आप घर बैठे फ्री में ऑनलाइन ही अपने डॉक्यूमेंट्स को अपलोड कर सकते हैं, अपने डॉक्यूमेंट्स को अपडेट करा सकते हैं, aadhar card को अपडेट करा पाएंगे। आज की इस वीडियो में मैं आपको पूरा प्रोसेस बताने वाला हूं कि कैसे आप घर बैठे ऑनलाइन ही आपने जो भी आपका aadhar card है 10 साल पुराना, उसको आप उसमें अपने डॉक्यूमेंट्स को आप अपडेट करा पाएंगे और आपको कोई भी फीस नहीं देनी पड़ेगी। सारा प्रोसेस मैं आपको बताऊंगा। लेकिन गवर्नमेंट ने इसे कुछ टाइम के लिए ही फ्री किया है, वो कितना टाइम है वो डेट भी मैं आपको इस वीडियो में ही बताऊँगा, इसलिए इस वीडियो को पूरा शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं, पहली बार मेरे चैनल के ऊपर आए हैं, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके उसे ऑल पे सेट कर लें, जिससे आपको मेरी आने वाली हर एक नई वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिले। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं।
तो फ्रेंड्स, हम आ चुके हैं अपने मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन के ऊपर। आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे डायरेक्ट एक लिंक ओपन किया हुआ है, myaadhaar के होम पेज पे आया हुआ हूँ मैं लॉगिन करने के लिए। तो मैं आपको ये लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। आप जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे आप डायरेक्ट इस वाले पेज पे आ जाएंगे और मैं सारा प्रोसेस मोबाइल से ही आपको करके दिखाऊँगा। ठीक है, तो आपको यहाँ से ध्यान से देखना है। अब यहाँ पे हमें सबसे पहले अपने आधार के अंदर लॉगिन करना पड़ेगा। तो हम यहाँ पे लॉगिन वाले ऑप्शन पे जो ये दे रखा है इस पर क्लिक करेंगे। इसके बाद हमारे सामने ये पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पे हमें अपना आधार नंबर जो है वो डालना है। उसके बाद हमें ये जो कैप्चा दे रखा है ये हमें फिलअप करना है। अगर आपको ये कैप्चा समझ नहीं आता तो आप यहाँ से इसे रिफ़्रेश कर सकते हैं इस तरीके से। ठीक है, तो मैं सबसे पहले यहाँ पे कैप्चा डाल देता हूँ four double three one S. ठीक है, उसके बाद यहाँ पे आपको आधार नंबर डालना है ऊपर। ठीक है, फिर आप सेंड ओटीपी पे क्लिक करेंगे। तो मैं यहाँ पहले सबसे पहले यहाँ पे मैं जल्दी से अपना आधार नंबर डाल देता हूँ। तो आधार नंबर डालने के बाद अब आपको क्या करना है, सेंड ओटीपी पे वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और जो मोबाइल नंबर आपने आधार पे दे रखा होगा, जो लिंक होगा आधार में, उस पे एक ओटीपी चला जाएगा। उस ओटीपी को आपको यहाँ पे एंटर करना है। तो मैं सेंड ओटीपी पे क्लिक करता हूँ। तो मैंने यहाँ पे ओटीपी भी डाल दिया। उसके बाद हमें यहाँ लॉगिन पे क्लिक करना है। लॉगिन पे क्लिक करेंगे।
तो लॉगिन पे क्लिक करने के बाद आपका जो आधार है वो खुल जाएगा, आप इसके अंदर लॉगिन कर जाएंगे। यहाँ पे सर्विसेज आ जाएंगी आपकी सारी। तो यहाँ पे आपको स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पे आपको सेकंड लास्ट में एक ऑप्शन दिखाई देगा डॉक्यूमेंट अपडेट का। आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है click here to upload your proof of identity and proof of address documents, ठीक है। This service is free of cost till fourteen six two thousand twenty three, ठीक है। तो यहाँ पे लिखा हुआ है कि 14 जून तक ये जो सर्विस है वो फ्री है। तो यहाँ पे आपके लिए कितना अच्छा कर दिया है कि पहले आपको यहाँ पे ऑनलाइन जब आप करते थे तो आपको पच्चीस रुपये फ़ीस देनी पड़ती थी, या ऑफलाइन आप जाके आधार सेंटर से कराते थे तो वहाँ पे आपको पचास रुपये देने पड़ते थे। लेकिन अब आपको यहाँ पे ये गवर्नमेंट की तरफ से एक इन्होंने तोहफ़ा ही समझिए कि आपके जो ये है वो फ्री में होने लग जाएगा। आपके वो डॉक्यूमेंट जो हैं वो फ्री में अपलोड हो जाएंगे चौदह तारीख से पहले पहले, चौदह जून दो हज़ार तेईस से पहले पहले आपको कोई भी फ़ीस यहाँ पे नहीं देनी पड़ेगी। तो हम यहाँ पे जल्दी से इस पे क्लिक करते हैं डॉक्यूमेंट अपलोड अपडेट पे, ठीक है। डॉक्यूमेंट अपडेट पे क्लिक करने के बाद हमारे सामने ये पेज ओपन हो जाता है। इसमें हमें आप पढ़ सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे हमें नेक्स्ट पे क्लिक करना है। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद फिर से हमें नेक्स्ट पे क्लिक करना है। उसके बाद आपके सामने सारी डिटेल्स आ जाएंगी। आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है please verify your demographic details, आपका नाम, gender, date of birth, address आ जाएगा। अगर इसमें आपको कुछ भी चेंज करना है, ठीक है, तो वो आप चेकआउट कर सकते हैं यहाँ से, ठीक है। उसके बाद हमें यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करना है। तो स्क्रॉल डाउन करने के बाद आपके सामने ये ऑप्शन आएगा आई वेरीफाई डेट वाले पे, इस पर हमें क्लिक करना है और नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद आपके सामने ये आ गया गाइडलाइंस फॉर अपलोडिंग डॉक्यूमेंट्स की, जो आप अपलोड करेंगे उसकी गाइडलाइंस यहाँ पे लिखी हुई हैं कि आपके डॉक्यूमेंट का जो साइज़ है वो दो एम बी से कम होना चाहिए। सपोर्टिंग फाइल फॉर्मेट जो है जे पी ई जी है और पी एन जी है और पी डी एफ है। मतलब अगर आपकी कोई जे पी जी भी है उसे आपको जे पी ई जी में कन्वर्ट करना पड़ेगा। यही फॉर्मेट आपके जो यहाँ पे सपोर्ट कर रहे हैं उसी फॉर्मेट में आपको अपने डॉक्यूमेंट्स को यहाँ पे अपलोड करना पड़ेगा और उनका साइज़ दो एम बी से कम होना चाहिए, ठीक है। यहाँ पे लिखा हुआ है, नीचे स्क्रॉल डाउन किया हमने, please upload proof of identity document. तो सबसे पहले आपको यहाँ पे लिखा है select valid supporting document type, इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ से आप देख सकते हैं आपके सामने काफ़ी सारे आगे ड्राइविंग लाइसेंस आप डाल सकते हैं, पासपोर्ट डाल सकते हैं अपना, ठीक है, मार्कशीट है, मैरिज सर्टिफिकेट, नेम एक्सेप्शन, काफ़ी सारे पैन कार्ड है। तो मैं यहाँ से पैन कार्ड सेलेक्ट कर लेता हूँ। पैन कार्ड का एक डॉक्यूमेंट मैं अपलोड करूँगा और यहाँ पे ये डॉक्यूमेंट एडवाइजरी है, इस पर हमें ओके कर देना है। और यहाँ से हमें view details and upload document पे क्लिक करके अपनी गैलरी में जाके पैन कार्ड को यहाँ पे अपलोड करना है। तो मैं इस पे जैसे क्लिक करूँगा तो यहाँ पे मैं अब कंटिन्यू टू अपलोड पे क्लिक करूँगा। आपको पहले ही अपने डॉक्यूमेंट्स की फ़ोटो खींच के अपने फ़ोन में रख लेनी है, ठीक है, जो भी आप अपलोड करेंगे उनकी। उसके बाद यहाँ पे आप जैसे ही कंटिन्यू टू अपलोड पे क्लिक करेंगे तो आपकी गैलरी खुल जाएगी और वहाँ से आप अपने जो भी आपका डॉक्यूमेंट है उसको आप यहाँ पे अपलोड कर दीजिए। तो मैं जल्दी से कर देता हूँ कंटिन्यू टू अपलोड पे क्लिक करके।
तो मैंने यहाँ पे पैन कार्ड अपलोड कर दिया, आप देख सकते हैं हंड्रेड परसेंट लिखा आ रहा है। अब स्क्रॉल डाउन करेंगे हम इसे और नीचे स्क्रॉल डाउन करने के बाद हमारे सामने ये पेज आ गया, please upload proof of address. यहाँ पे दूसरा डॉक्यूमेंट हमें अपलोड करना है, वो कौन कौन से हमें इस पर क्लिक करके देख सकते हैं। इलेक्ट्रिसिटी बिल दे सकते हैं, अकाउंट स्टेटमेंट्स लगा सकते हैं, गैस कनेक्शन बिल लगा सकते हैं, तीन महीने पुराने नहीं होने चाहिए, ठीक है। यहाँ से आप देख सकते हैं इंडियन पासपोर्ट दे सकते हैं। तो जो भी आपके पास अवेलेबल हो वो आप यहाँ से डॉक्यूमेंट लगा दीजिए। जैसे मैं यहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी बिल लगा देता हूँ, ओके कर देंगे इसको भी, और यहाँ से हम फिर से उसे वैसे ही अपलोड कर देंगे। इस पर क्लिक करेंगे, कंटिन्यू टू अपलोड, गैलरी में जाके यहाँ पे अपलोड कर देंगे। तो मैं जल्दी से कर देता हूँ। तो यहाँ पे मैंने अपना इलेक्ट्रिसिटी बिल जो है वो अपलोड कर दिया है। उसके बाद यहाँ पे नीचे लिखा हुआ है I hereby give my consent, इस पे हमें क्लिक करना है और उसके बाद हमें नेक्स्ट कर देना है। यहाँ पे हमें ओके कर देना है, कंफर्म कर देना है इसको। उसके बाद हमारे जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो यहाँ पे अपलोड होना शुरू हो जाएंगे। तो ये यहाँ पे अपलोड हो रहे हैं, कुछ ही सेकंड्स के अंदर ये अपलोड हो जाएंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे लिखा गया dear resident this service is free of cost, ठीक है। यहाँ पे पहले क्या होता था, जब आप ऐसे इस स्टेप पे आते थे तो यहाँ पे अब आपको जो सबमिट करने से पहले आपको फ़ीस जमा करनी पड़ती थी, पच्चीस रुपये ऑनलाइन फ़ीस देनी पड़ती थी, उसके बाद आप सबमिट कर पाते थे। लेकिन अब आप देख सकते हैं चौदह जून तक ये सर्विस फ्री कर दी गई है। तो ये आपके लिए बहुत ही अच्छा है। अब आप फ्री में अपने डॉक्यूमेंट्स को अपलोड कर सकते हैं। अगर आपका जो aadhaar card है वो दस साल पुराना हो गया है, दस साल से ज़्यादा पुराना हो गया है, तो यहाँ पर अब हम सबमिट पर क्लिक कर देंगे। तो ये आप देख सकते हैं आपकी पेमेंट जो यहाँ पे ज़ीरो है, ठीक है, रुपीज़ ज़ीरो लगे, आपका स्टेटस सक्सेस हो गया, ठीक है। आप यहाँ से ये डाउनलोड नॉलेजमेंट इस वाली फाइल को आप डाउनलोड करके रख सकते हैं। इस पर क्लिक करेंगे तो ये आपके फ़ोन के अंदर डाउनलोड हो जाएगी, ठीक है। यहाँ पे ओपन नहीं कर रहे अभी हम, ऑनलाइन डाउनलोड हो गई। और आप इसका स्टेटस भी चेक कर सकते हैं गो टू डैशबोर्ड के अंदर जाके। तो मैं डैशबोर्ड पे क्लिक करता हूँ, ठीक है। यहाँ पे जाके आप इसका स्टेटस भी चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप जैसे ही डैशबोर्ड के ऊपर आएंगे तो यहाँ पे आपको स्क्रॉल डाउन करना है और नीचे रिक्वेस्ट यहाँ पे आप देख सकते हैं वैलिडेशन स्टेज में है, यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं draft stage, payment stage, verification stage में है, ठीक है। तो ये उनकी तरफ से वेरीफाई हो जाएगा। तो आपकी जो ये डिटेल्स हैं, जो के डॉक्यूमेंट्स आपने अपलोड करे हैं, ये ऑटोमेटिक अपलोड हो जाएंगे। आपको मैसेज के थ्रू इंफॉर्मेशन भी मिल जाएगी। तो इस तरीके से आप अपने डॉक्यूमेंट्स को ऑनलाइन अपडेट कर सकते हैं।
तो फ्रेंड्स, अब आप सीख गए होंगे कि आप किस तरीके से ऑनलाइन ही अपने aadhaar card को अपडेट करवा सकते हैं। अगर फिर भी वीडियो से रिलेटेड कोई क्वेश्चन है, कोई क्वेरी है, तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो, तो उसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। Thank you.